हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं पावर स्टार pawan singh और ट्रेनिंग स्टार khesari lal yadav और जुबली स्टार dinesh lal yadav के बीच कंपेयर, और देखेंगे कि कौन है आज के टाइम पे भोजपुरी इंडस्ट्री का नंबर वन एक्टर। तो इसी तरह के कंपेयर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो बर्थ डेट की बात करें तो pawan singh का बर्थ डेट पाँच जनवरी उन्नीस सौ छियासी है, जबकि khesari lal yadav का बर्थ डेट पंद्रह मार्च उन्नीस सौ छियासी है और dinesh lal yadav का बर्थ डेट दो फरवरी उन्नीस सौ उनासी है। एज की बात करें तो pawan singh सैंतीस साल के हो चुके हैं और khesari lal yadav भी सैंतीस साल के हो चुके हैं और dinesh lal yadav चौवालीस साल के हो चुके हैं। बर्थ प्लेस की बात करें तो pawan singh का बर्थ प्लेस आरा बिहार है, khesari lal yadav का छपरा बिहार है और dinesh lal yadav का गाजीपुर उत्तर प्रदेश है। अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच कुछ पर्सनल कंपेयर और देखेंगे कि कौन है नंबर वन। तो हाइट की बात करें तो pawan singh का हाइट पाँच पॉइंट छः फीट है और khesari lal yadav का हाइट पाँच पॉइंट सात फीट है, जबकि dinesh lal yadav का हाइट पाँच पॉइंट छः फीट है। वेट की बात करें तो pawan singh का वेट तिरासी के जी है, khesari lal yadav का वेट अठहत्तर के जी है और dinesh lal yadav का वेट पैंसठ के जी है। फादर नेम की बात करें तो pawan singh के फादर के नाम रामाशंकर सिंह है, khesari lal yadav के फादर के नाम मंगरू लाल यादव है और dinesh lal yadav के फादर के नाम कुमार यादव है। ऑक्यूपेशन की बात करें तो pawan singh पेशे से सिंगर और एक्टर हैं और khesari lal yadav भी पेशे से सिंगर और एक्टर हैं और dinesh lal yadav भी पेशे से सिंगर और एक्टर हैं। अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच फी चार्ज का कंपेयर और देखें कि सबसे ज़्यादा फी चार्ज कौन करता है। तो फिल्म फीस की बात करें तो pawan singh एक फिल्म करने के लिए पचास से पचपन लाख चार्ज करते हैं, khesari lal yadav एक फिल्म करने के लिए पचास से पचपन लाख और dinesh lal yadav भी एक फिल्म करने के लिए पचपन से साठ लाख फी चार्ज करते हैं। स्टेज शो की बात करें तो pawan singh एक स्टेज शो करने के लिए दस से पंद्रह लाख फी चार्ज करते हैं, khesari lal yadav पंद्रह से सत्रह लाख फी चार्ज करते हैं और dinesh lal yadav तीन से पाँच लाख फी चार्ज करते हैं। सॉन्ग फीस की बात करें तो pawan singh एक एल्बम सॉन्ग गाने के लिए तीन से पाँच लाख चार्ज करते हैं, khesari lal yadav भी तीन से पाँच लाख फी चार्ज करते हैं और dinesh lal yadav एक एल्बम सॉन्ग गाने के लिए पचास हज़ार से एक लाख फी चार्ज करते हैं। ईयर एक्टिव की बात करें तो pawan singh ने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में साल दो हज़ार सात में डेब्यू किया था और khesari lal yadav ने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में साल दो हज़ार ग्यारह में, जबकि nirahua ने साल दो हज़ार छः में।
अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच टोटल हिट और फ्लॉप फिल्मों का कंपेयर। तो टोटल फिल्मों की बात करें तो pawan singh ने अब तक टोटल संतानवे फिल्में की हैं और khesari lal yadav ने टोटल अब तक अठहत्तर फिल्में की हैं और dinesh lal yadav ने टोटल पचपन फिल्में की हैं। हिट फिल्मों की बात करें तो pawan singh के टोटल बत्तीस फिल्में हिट रहे हैं और khesari lal yadav के टोटल सत्ताईस फिल्में हिट रहे हैं, जबकि dinesh lal yadav के पंद्रह फिल्में हिट रहे हैं। फ्लॉप फिल्मों की बात करें तो pawan singh के टोटल पंद्रह फिल्में फ्लॉप रहे हैं, khesari lal yadav के तेरह फिल्में, जबकि dinesh lal yadav के टोटल आठ फिल्में फ्लॉप रहे हैं। एवरेज फिल्मों की बात करें तो pawan singh के टोटल बाईस फिल्में एवरेज रहे हैं, khesari lal yadav के टोटल उन्नीस फिल्में एवरेज रहे हैं, जबकि dinesh lal yadav के दस फिल्में एवरेज रहे हैं। अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्मों का कंपेयर। तो सुपर हिट फिल्मों की बात करें तो pawan singh के टोटल इक्कीस फिल्में सुपर हिट रहे हैं और khesari lal yadav के पंद्रह फिल्में सुपर हिट रहे हैं, जबकि dinesh lal yadav के दस फिल्में सुपर हिट रहे हैं। ब्लॉकबस्टर फिल्मों की बात करें तो pawan singh के टोटल सात फिल्में ब्लॉकबस्टर रहे हैं और khesari lal yadav के पाँच फिल्में ब्लॉकबस्टर रहे हैं, जबकि dinesh lal yadav के सात फिल्में ब्लॉकबस्टर रहे हैं। बिगेस्ट फिल्मों की बात करें तो pawan singh का सबसे बड़ा फिल्म सत्या है, जबकि khesari lal yadav का सबसे बड़ा फिल्म मेहंदी लगा के रखना है और dinesh lal yadav का सबसे बड़ा फिल्म nirahua हिंदुस्तानी टू है। अपकमिंग फिल्मों की बात करें तो pawan singh के अपकमिंग फिल्म के नाम है न्यू इंडिया, khesari lal yadav के अपकमिंग फिल्म के नाम है संघर्ष टू और dinesh lal yadav के अपकमिंग फिल्म के नाम है nirahua the leader. अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच अवार्ड और कुल संपत्ति का कंपेयर। तो अवार्ड की बात करें तो pawan singh को अब तक टोटल पंद्रह अवार्ड मिले हैं, जबकि khesari lal yadav को अब तक टोटल दस अवार्ड मिले हैं। वहीं dinesh lal yadav को टोटल अब तक बारह अवार्ड मिले हैं। कुल संपत्ति की बात करें तो pawan singh का कुल संपत्ति तीस से बत्तीस करोड़ का है, khesari lal yadav का कुल संपत्ति बीस से पच्चीस करोड़ का है, जबकि dinesh lal yadav का कुल संपत्ति सात से दस करोड़ का है। कार कलेक्शन की बात करें तो pawan singh के पास रेंज रोवर कार है और khesari lal yadav के पास बीएमडब्ल्यू कार है, जबकि dinesh lal yadav के पास मर्सिडीज बेंज कार है। निक नेम की बात करें तो pawan singh को भोजपुरी के पावर स्टार कहा जाता है, जबकि khesari lal yadav को ट्रेंडिंग स्टार, वही dinesh lal yadav को भोजपुरी इंडस्ट्री का जुबली स्टार कहा जाता है।
अब करेंगे pawan singh, khesari lal yadav और dinesh lal yadav के बीच सोशल मीडिया फॉलोअर्स का कंपेयर और देखेंगे कि सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स किसके हैं। तो इंस्टाग्राम फॉलोअर की बात करें तो pawan singh के इंस्टाग्राम पर 2.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं, khesari lal yadav के इंस्टाग्राम पर 2.6 मिलियन फॉलोअर्स हैं, जबकि dinesh lal yadav के इंस्टाग्राम पर 1.5 मिलियन फॉलोअर्स हैं। फेसबुक फॉलोअर की बात करें तो pawan singh के फेसबुक पर 3.8 मिलियन फॉलोअर्स हैं, khesari lal yadav के फेसबुक पर 4.7 मिलियन फॉलोअर्स हैं, जबकि dinesh lal yadav के फेसबुक पर 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं। यूट्यूब सब्सक्राइबर की बात करें तो pawan singh के यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर 3.4 मिलियन है, जबकि khesari lal yadav के यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर 7.1 मिलियन है और dinesh lal yadav के यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर 1.27 मिलियन है। वाइफ नेम की बात करें तो pawan singh के वाइफ के नाम ज्योति सिंह है, khesari lal yadav के वाइफ के नाम चंदा देवी है और dinesh lal yadav के वाइफ के नाम मानसा देवी है। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आपका फेवरेट सुपरस्टार कौन है, आप किस सुपरस्टार के फैन हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।